Hello friends, once again welcome back in my zone. So मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं यूनिक समय को सेल्फ यूनिक। Diwali की आप सबको, आपके पूरे परिवार को ढेर सारी शुभकामनाएं। Happy Diwali to all of you guys. दोस्तों, आप सबके लाइफ में ऊपर वाला ढेर सारी हैप्पीनेस दे, ढेर सारा धन दे, जिससे आप अपने लाइफ को ठीक तरीके से एंजॉय कर सको, साथ ही साथ ये समझ सको कि why I got this human body, मैं इस मानव शरीर को क्यों पाया, ये भी आप समझ सको। साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट छोटी सी करना चाहूँगा, अगर संभव हो तो आपके आसपास कोई भी छोटा बच्चा, बड़ा बच्चा, किसी को भी दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये का सहयोग, सौ रुपये का सहयोग करके उसके घर में Diwali सेलिब्रेट करने का सहयोग जरूर करना, अगर पॉसिबल है तो। चाहे आप कोई दियली वगैरह दे सकते हो या पटाखे दे सकते हो। पटाखे इन the sense जो भी लाइटिंग के छोटे छोटे होते हैं, बम वगैरह नहीं देना है किसी को। तो कुछ मिला, कुल मिला के उनके लाइफ में थोड़ी सी हैप्पीनेस ऐड कर देना। आज का वीडियो civilengineering से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, क्योंकि आज Diwali है, तो आज के दिन मैं आप सबको थोड़ा सा अपना सक्सेस का सीक्रेट बताऊंगा। मैं ये नहीं बोलूंगा कि मैं बहुत सक्सेस हो गया, बट जो एक पैमाना होता है उस पैमाने में खरा उतरने में थोड़ा सा मुझे जो सहयोग मिला है, जिन चीज़ों का सहयोग मिला है, आज वो राज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। गाइस गाइस मैं भी आपके तरह, आप सब भी जॉब कर रहे होगे या फिर करने वाले होगे। एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, मैंने पाँच साल पूरा जॉब किया है, ठीक है। उस पाँच साल के बाद एक्चुअल में मेरी जर्नी स्टार्ट हुई और मुझे पता चला कि what is the meaning of growth, वो मुझे पाँच साल के बाद पता चला। उसके पहले भी मैं थोड़े बहुत स्टडी करता था, बट वो मैक्सिमम स्टडी मेरी कैसे होती थी, civilengineering की होती थी। बुराई नहीं है, वो तो मैं अभी भी करता हूँ। जैसे कि डॉक्टर वी एल शाह सर को बहुत पढ़ा मैंने, दुग्गल सर को बहुत पढ़ा, बी सी पूनमिया सर को बहुत पढ़ा, बहुत से ऐसे राइटर्स हैं जिनको उन्होंने बहुत कुछ सिखाया, एस सी वर्मा सर ने बहुत सिखाया। तो अब इसके बाद मेरे कैसे क्या क्या किया जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। गाइस, मुझे कुछ बुक्स का पता चला कि यार ये बुक्स जो होती हैं ये आपको काफ़ी हेल्प करेंगी। बुक्स वैसे मैं पहले बहुत पढ़ता था, <laughs> मुंशी प्रेमचंद जी की बहुत पढ़ता था, मतलब जो नॉवेल्स टाइप के होते थे मुझे बड़े अच्छे लगते थे, भगवती चरण वर्मा के, और महादेवी वर्मा जी के और हरिवंश राय बच्चन जी के, ऐसे बहुत पढ़ता था। बट जो थोड़ी सी ग्रो करने वाली जो बुक्स थी वो मेरे हाथ में नहीं लगी थी। वो मुझे सबसे पहली बुक मेरे एक फ्रेंड ने मुझे रिफर किया था, that was the power of subconscious mind. इतना बेहतरीन पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड, इतना सब कुछ है उसके अंदर। मैं अगर समरी करने जाऊंगा, अगर आप लोगों को लगे कि किसी बुक की समरी करूं तो नीचे बताना, मैं आज समरी नहीं करूंगा, एक लाइन में बस बताना चाहूंगा। वो बुक आपको बता देगा कि एक आदमी है जिसके पास अथाह ग्रोथ है, मतलब इनफाइनाइट ग्रोथ है, और एक आदमी है जिसके पास न मात्र का ग्रोथ है। क्यों?
इसका बैलेंस समझने के लिए आप इस बुक को पढ़ लेना, पावर ऑफ Subconscious Mind, पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। गाइस ये जरूरी नहीं कि आप कुछ लोग को बुक पढ़ने की आदत नहीं है, यूट्यूब से समरी सुन लो, या फिर कोई ढेर सारे आजकल प्लेटफॉर्म आ गए जैसे कुकू एफएम है और ये अपना स्टोरी टेल करके, ऐसे बहुत ढेर सारे हैं। किसी का कोई अपना स्पॉन्सरशिप का लफड़ा नहीं है, जो मैं यूज करता हूँ बस बता दिया मैंने। तो अब उसमें तुम जाके वहाँ से समरी बुक का पढ़ सकते हो। मैं वही करता हूँ जब मैं रनिंग वगैरह करता हूँ, लगा के ईयरफोन अपना काम चलता है। तो पावर ऑफ Subconscious Mind इतनी बेहतरीन बुक आपको अंडरस्टैंड हो जाएगी। और उसके बाद जो दूसरी बुक मुझे अच्छी लगी वो अच्छी लगी Rich Dad and Poor Dad, ठीक है। बहुत से लोग यूट्यूब यूट्यूब पे बता रहे थे, मुझे लगा पता नहीं क्या कुछ ऐसे फर्जी होगा, ऐसा मतलब जस्ट मेरे दिमाग में जो आया मैं इसलिए बता रहा हूँ, और कुछ खास नहीं होगा। बट जब मैंने उसको पढ़ा और पढ़ने के बाद जब सुना तो इतना सब कुछ, इतना सब कुछ क्लियर हुआ गाइस कि मतलब ये अंडरस्टैंडिंग हो गई भाई ये अलग लेवल की चीज़ है, ठीक है। और लाइफ में कुछ इस तरीके की भी चीज़ें होती हैं। और तीसरा, मैंने एक, अ, संदीप माहेश्वरी सर, आप सब जानते होंगे, मोटिवेशन स्पीकर है, तो उनकी, अ, समरी में पढ़ा सुना था, फिर मैंने बुक खरीदा think and grow rich, think and grow rich. उस बुक को पढ़ने के बाद इतना माइंडसेट में परिवर्तन आया, इतना सोच में परिवर्तन आया, बड़ा देखने का जो परिवर्तन का एक लेवल आया, वो मुझे उस बुक से आया, थिंक एंड ग्रो रिच, ठीक है। वो भी मैं अपने लाइब्रेरी में रखता हूँ, मैं कोई बुक लेके नहीं उधर रखा है सब कुछ, बट, अ, मुझे लगा कि बस सिर्फ आपको जस्ट आज Diwali के दिन जस्ट शेयर करना चाहता हूँ अपना एक्सपीरियंस। आपको अच्छा लगे तो आप करिएगा, नहीं अच्छा लगे तो ऐसा कुछ प्रेशर नहीं है भाई। अब इसके बाद जब मैंने थिंक एंड ग्रो रिच पढ़ा तो मुझे तो वैसे तो मज़ा आ गया। अब तो ऐसा हाल है कि अगर मैं आपको अपना, अ, क्या बोलते हैं, जो ऑडियो बुक जब मैंने सब्सक्रिप्शन लिया उसका ऑडियो बुक का, इतना पढ़ डाला कि छोड़ दो। लेकिन इसके बाद जो बुक पढ़नी चाहिए आपको वो मैं आपको बताना चाहूँगा, तो मतलब थिंक एंड ग्रो रिच के बाद साइकोलॉजी ऑफ मनी, ठीक है। मुझे मतलब मैं भी जॉब में था, 5 साल जॉब किया, उसके बाद सेविंग में कितने रुपए होते थे, 2000, 1500, 1200, कभी 800, कभी 200, ऐसे ही अमाउंट रह जाते थे आफ्टर 5 ईयर जॉब गाइस, ठीक है। जो आप ड्रीम देख रहे हो मैंने उसको कंप्लीट किया और मेरा पैकेज उस लेवल का था जो आप सोच रहे होगे, मतलब अर्धशतक के ऊपर का पैकेज था। तो अब सोचो कि उसके बाद भी इनकम जो थी वो हम सेव नहीं कर पा रहे थे, हमको समझ नहीं आ रहा था कि कैसे इसको क्या करना है, कैसे इसको लगाना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो मैंने जब साइकोलॉजी ऑफ मनी पढ़ा तब मुझे समझ आया कि यार अपने साथ तो कट रहा था, अपने को पता ही नहीं था कि हमारा कट रहा है। तो गाइज आप सबको मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि वो बुक भी अगर मन करे पढ़ो, ऑडियो बुक पढ़ो, समरी पढ़ो, यूट्यूब पे कोई बताया है उससे पढ़ लो, बस देख लेना, बस इतना मैं आपको बोलना चाहूँगा। साइकोलॉजी ऑफ मनी पढ़ना, वो चाहे वो बच्चा भी पढ़े जिसकी इनकम 5,000 रुपये महीने का है या 10,000 रुपये महीने का है, वो भी अगर पढ़ लेगा तो उसको बहुत बहुत लाभ होगा। ये 4 बुक मेरी मोस्ट फेवरेट बुक्स हैं। इसके बाद How to influence your friends and मतलब कि अपने फ्रेंड्स को कैसे इन्फ्लुएंस करें, वो वाली बुक भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। और लेकिन इन चारों के बाद, ठीक है, how to influence your friends and peoples, तो उसके लिए कि कैसे किसी से हम इन्फ्लुएंस करके डेफिनेटली हमको ग्रो करने के लिए किसी न किसी को इन्फ्लुएंस करना पड़ेगा उस तरीके से, तो वो बुक भी मुझे काफ़ी कह सकते हैं कि बहुत मोटिवेट किया। ये फाइव बुक्स मिनिमम है। बाकी अभी तो मेरा ये हाल हो गया कि मुझे एक बुक का आधा कम से कम समरी या तो सुनाओ या फिर एक बुक का एक आध चैप्टर मैं पढ़ लूँ, तभी मुझे अच्छा लगता है। और ये जब से मैं पढ़ने लगा, जब से मैं इनके बारे में सोचने लगा, तो मुझे बहुत सी चीज़ों का आइडिया लगने लगा कि अच्छा मतलब civilengineering की बुक्स तो पढ़नी ही पढ़नी है गाइज, लेकिन साथ ही साथ इनको भी ऐड करना है। Diwali पर एक तरीके से सोचो तो ये मेरी एक तरीके से छोटी सी भेंट है जो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। और लेकिन ये ज़रूर बताऊँगा, इनको पढ़ने के बाद आपका जो माइंड सेट है बहुत अलग हो जाएगा, आपको काफ़ी नई नई चीज़ समझ आएंगी कि अच्छा लाइफ में ये भी चलता है। हम सभी लोग, मतलब आप और मैं, मैं बहुत लोअर मिडिल क्लास से, तो हमें इन सब चीज़ों का कुछ पता भी नहीं था और मतलब जॉब भी करने के बाद भी नहीं पता चला। उसके बाद जब इनको पढ़ने लगे तब हमको पता चला कि यार लाइफ में बहुत कुछ अलग है, मतलब किताबों के माध्यम से हम क्या-क्या सीख सकते हैं गाइस एक बुक के अंदर। क्योंकि मैं अभी staad.pro की बुक लिखा हूँ, मैं अभी पूरी कंप्लीट नहीं कर पाया, लेकिन उस staad.pro की बुक में मेरा पूरा का पूरा नॉलेज मैंने डाल दिया है, ठीक है। तो मतलब वो बंदे जब बुक लिखते होंगे तो वो लोग कितना बड़ा, वो पूरा का पूरा अपने लाइफ का एक्सपीरियंस ऐड करते हैं। तो आप ये पांच बुक्स अपने लाइफ में ज़रूर ऐड कर लेना, ठीक है। और क्या बोलते हैं, उनको चाहे ऑडियो बुक के माध्यम से, चाहे अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से कहीं से मंगवा लेना, ठीक है। कोई इसमें वो नहीं है, बस मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर किया क्योंकि मेरी Unique Civil फैमिली को आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया, 25,000 की हमारी फैमिली हो गई, जिसमें सिर्फ और सिर्फ अच्छे लोग हैं, क्योंकि वो जो टाइम पास वाले होते हैं वो तो हमारे पास टिकते ही नहीं, तो अच्छे लोग हैं जो कि, अ, हमको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसलिए मैंने मन किया कि मैं आज Diwali के दिन आप सबको विश करूं। Thank you so much and ढेर सारा एंजॉय करिए, दूसरों के लाइफ में थोड़ी बहुत वैल्यू जरूर ऐड करिएगा, बहुत उससे बेनिफिट होता है आपके लाइफ में। तो बस इतना सा करना है और सबको शुभ रात्रि, good night, thank you so much, जय हिंद, जय भारत।